नमस्कार साथियों, Ram Campus यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं HSSC CET के एग्ज़ाम को लेके, CET के एडमिट कार्ड को लेके। सबसे पहले जो भी साथी मेरे चैनल के ऊपर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, उनसे मेरा अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरे चैनल पे आने वाली हर एक वीडियो, हर एक अपडेट आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुँच सके। साथियों, बात करेंगे haryana cet के एग्ज़ाम को लेके, एडमिट कार्ड को लेके। सभी छात्रों में अभी तक असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि 5 और 6 नवंबर को एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, या एग्ज़ाम पोस्टपोन किया जाएगा, एडमिट कार्ड आएँगे या एडमिट कार्ड अभी नहीं आएँगे। तो साथियों, आज 30 नवंबर हो गई है। 30 नवंबर की शाम को मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अभी तक कोई भी एडमिट कार्ड नहीं जारी किया गया है। एडमिट कार्ड के बारे में कोई भी नोटिस अभी तक नहीं आया है। आप सभी को पता है कि CET का एग्ज़ाम एनटीए के द्वारा करवाया जाएगा। तो साथियों, एनटीए एक ऐसी संस्था है जो एग्ज़ाम के 2 दिन पहले भी एडमिट कार्ड जारी कर सकती है। जिन भी साथियों को अभी तक ये डाउट है कि एग्ज़ाम आपका पोस्टपोन हो गया है, तो अभी तक आयोग की तरफ से, अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई भी जानकारी जारी नहीं की गई है। ऐसी कई फेक न्यूज़ फैलाई जा रही हैं, बोला जा रहा है कि एग्ज़ाम आपका पोस्टपोन हो गया है, एग्ज़ाम आपका अभी नहीं होगा, नवंबर में नहीं होगा, दिसंबर में होगा। ऐसी झूठी अफवाहों के चक्कर में ना पड़े। आयोग की तरफ से, सरकार की तरफ से अभी तक ऐसा कोई निर्देश नहीं आया है कि आपकी परीक्षा स्थगित कर दी गई है, आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है। साथियों, अगर एडमिट कार्ड के बारे में बात की जाए तो एडमिट कार्ड की बात ऐसी है, देखें एग्ज़ाम आपका होना है 5 और 6 नवंबर को। तो पीछे आपने रेलवे के एडमिट कार्ड भी देखे होंगे। रेलवे की तरफ से 4 दिन पहले एडमिट कार्ड जारी किए गए थे। आज 30 अक्टूबर हुई है, एग्ज़ाम आपका 5 नवंबर को है, तो हो सकता है कल 31 अक्टूबर को आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएं या 1 नवंबर को आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएं। तो अभी टाइम है हमारे पास, लगभग एग्ज़ाम के 4 दिन पहले, 3 दिन पहले तक एडमिट कार्ड जारी किए जा सकते हैं। अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया तो आप लोग ये मत समझें कि एडमिट कार्ड नहीं आए, एडमिट कार्ड नहीं आएँगे तो हो सकता है हमारा एग्ज़ाम कैंसिल हो गया हो, हमारा एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिया गया हो। अभी तक ऐसी कोई बात नहीं है साथियों, किसी भी भ्रम में ना रहें, अपनी तैयारी बिल्कुल अच्छे तरीके से करते रहें, क्योंकि आप मन में ये सोचोगे कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाएगा, एग्ज़ाम अभी नहीं होने वाला, तो आपकी तैयारी ढीली पड़ जाएगी, आप तैयारी अच्छे से कर नहीं पाओगे। इन अफवाहों के चक्कर में अगर आप पड़े रहोगे तो तैयारी अच्छे से नहीं कर पाएँगे। तो साथियों, आज 30 अक्टूबर हुई है, कल वेट कीजिए, शायद आपके एडमिट कार्ड कल आ जाएँगे 31 अक्टूबर को, या 1 नवंबर तक आपके एडमिट कार्ड आ जाएँगे। एग्ज़ाम पोस्टपोन की अभी तक कोई जानकारी सरकार द्वारा नहीं दी गई है, तो आप मान के चले कि एग्ज़ाम आपका होगा, एग्ज़ाम आपका 100% होगा।
साथियों, मेरे चैनल के साथ बने रहें। जो भी साथी पहली बार मेरे चैनल के ऊपर वीडियो देख रहा है, उनसे मेरा अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर ले, ताकि CET से संबंधित कोई भी अपडेट आती है तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल के ऊपर देखने को मिलेगी। तो साथियों, इस छोटे से वीडियो के साथ यही छोटी सी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करनी थी कि अभी तक जिन भी स्टूडेंट्स को, जिन भी साथियों को ये भ्रम है कि एडमिट कार्ड नहीं आएंगे, कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया, ऐसा कोई भी निर्देश सरकार की तरफ से नहीं दिया गया है। एग्ज़ाम आपका होगा, एग्ज़ाम आपका हंड्रेड परसेंट होगा। एडमिट कार्ड आपके आज नहीं आए तो कोई बात नहीं, कल आ जाएंगे या परसों आ जाएंगे। किसी भी तरह की अफवाहों के चक्कर में ना पड़े, अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें। जैसे ही एडमिट कार्ड जारी होगा, मैं हाजिर होऊंगा आपके सामने नए वीडियो के साथ। तब तक बने रहें मेरे यूट्यूब चैनल Ram Campus के साथ। इसी के साथ साथियों नमस्कार, धन्यवाद, आपका समय शुभ रहे।